हेलो फ्रेंड्स, Vardhan Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश जूनियर शिक्षक भर्ती से संबंधित जो हमारी top 40 GS plus social studies की क्लासेस चल रही हैं, उसमें आज की वीडियो हम लोगों की सोलहवीं वीडियो है, ठीक है। और इसमें हम लोग जो क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करेंगे और फिर बाद में आप लोग बताइएगा कि आपका स्कोर कितना सही हो रहा है, ठीक है। इससे पहले आप लोगों को एक बात मैं बता दूं कि पिछली जो वीडियो थी, पंद्रहवीं वीडियो थी, उसमें दो क्वेश्चन ऐसे ऐसे थे जिस पे डाउट था, ठीक है। तो उनके बारे में काफ़ी लोगों ने कमेंट किया था, तो जिन लोगों ने कमेंट किया था उनका आज मैं मतलब उनका जो सही उत्तर है वो सही तरीके से मैं आपको समझा दूंगा। लेकिन मैं आप लोगों से एक बात शेयर करना चाहता हूँ कि 24 तारीख से मैं थोड़ा, मेरे घर में थोड़ी सी दिक्कत चल रही है, लेकिन मैंने सोचा था आप लोगों को बताऊंगा नहीं, नहीं तो कुछ लोग ये कहते हैं कि सिंपैथी के लिए ये सब कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन अब 3-4 दिन हो चुके हैं, तो उसी दिन लगभग उसके अगले दिन मैंने वीडियो बना दी थी, जो 15वीं वीडियो मैं बता रहा हूँ, उसमें दो क्वेश्चन ऐसे थे जिस पे डाउट था। हालांकि उसमें एक बिल्कुल सही है, उसको अभी मैं क्लियर कर दूंगा, एक में मुझसे गलती हो गई थी, ठीक है। तो कुछ लोग ऐसे बातें करते हैं जैसे कि जान के कोई गलती की। अभी मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आप लोग एक चीज़ समझिए, मेरा जो भतीजा है, ठीक है, मेरे बड़े वाले भाई का बेटा, 1 साल का है, अभी बहुत छोटा बच्चा, एक तरीके से सोचिए, वो इस समय आईसीयू में है, ठीक, आईसीयू में है, 3-4 दिन हो चुके हैं और उसको कोरोना है, कोविड पॉजिटिव है, ठीक है, और वो आईसीयू में है और काफ़ी क्रिटिकल केस है, ठीक है। आप सोच सकते हैं किसी के घर में ऐसा हो तो क्या हालत होगी, ठीक है। फिर भी मैंने उस दिन वीडियो बनाई, मैंने सोचा कि आप लोगों का नुकसान ना हो जाए। ऐसा नहीं है कि मुझे इ-, इतना भी लालच है कि घर में इतनी दिक्कत हो और मैं वीडियो शौक के लिए बनाऊं, ठीक है। इसमें मुझे बहुत ज़्यादा पैसा नहीं मिलता है, आप लोग नहीं समझ सकते। जिन लोगों का चैनल होगा, इस पर भी बहुत से लोग हैं, उनको पता होगा 4 से 5 हज़ार व्यूज़ पर एक डॉलर बनता है, मतलब 70 रुपये। जब आप पाँच वीडियो, जब मेरी तीन से चार, कम से कम 3 से 4 हज़ार जब वीडियो आप देख लेंगे, तब आपसे मुझे 70 रुपये मिलेंगे आपके द्वारा, ठीक है। ये चीज़ आप लोग क्लियर मतलब समझ लीजिए, ठीक है। मुझे बुरा ये लगा कि मतलब मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपका जितना भी कंप्लीट करा दिया जाए वो करवा दिया जाए। मैं आपको मैं आज एक चीज़ बता रहा हूँ कि मैंने आप लोगों को बताया नहीं है। मैं लगभग 8 से 900 क्वेश्चन तैयार कर रहा था, जिसमें आपका जीएस पूरी कंप्लीट हो जाए, पूरी बुक उठा के उनके नोट्स ऐसा एक तरीके तैयार कर रहा हूँ क्वेश्चन वाइज, ठीक है, कि मतलब वन लाइनर ही है, लेकिन पूरी बुक पूरा मतलब एक तरीके से उसको उठा के कि जिससे आप लोगों का पेपर जितना मैं हेल्प कर पाऊँ कर दूँ, ठीक है। लेकिन फिर भी लोग उल्टा सीधा कभी-कभी बोल देते हैं कमेंट में, ठीक है। मैं उसको डिलीट भी कर सकता हूँ, लेकिन ऐसे समय में बुरा लग जाता है, क्योंकि मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों की हेल्प करने के लिए। मैंने एक भी पैसा किसी से नहीं लिया है कि आप, बहुत लोगों ने मुझसे कहा कि सर आप पैसे बता दीजिए पीडीएफ देने के लिए या कुछ भी करने के लिए, मैं पीडीएफ डाल देता हूँ, ठीक है। फिर भी मैंने कभी कोई पैसा नहीं कहा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि पिछले एक साल बहुत बुरा गया सबके लिए। उसमें मैंने देख लिया अच्छे अच्छे पैसे वाले लोग चले गए, पैसा रखा रह गया, ठीक है। तो प्लीज़ जो मैं आज बोल रहा हूँ इस चीज़ को थोड़ा सा बुरा मत मानिएगा, क्योंकि ऐसे समय में थोड़ा बुरा लग जाता है लोगों के कमेंट, कुछ लोगों, एक ही दो लोग ऐसे होते हैं, लेकिन फिर भी बुरा लग जाता है, ठीक। तो मैं उन पहले उन दोनों क्वेश्चन को मैं आप लोगों से मतलब सॉरी थोड़ा सा दिमाग अजीब हो गया, ठीक है।
तो ये है कि आप लोग भी प्रे करें कि वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए मेरा जो भतीजा है, ठीक है। और मैं तो मान लो कर ही रहा हूँ, ठीक है। फिर भी मैंने ये सोचा कि इसीलिए मैंने कल वीडियो नहीं बनाई थी, क्योंकि मैंने सोचा फिर से अगर कोई बाई चांस गलती हो गई कोई नहीं समझेगा कि क्या दिक्कत चल रही है, ठीक है, इसलिए मैंने कल नहीं बनाई। फिर मैंने अब आज सोचा कि एक करंट अफेयर की मैं गया, बुक शॉप चला गया, क्योंकि माइंड थोड़ा अजीब था, तो मैंने सोचा थोड़ा सा बिजी हो जाऊंगा। बुक शॉप गया, करंट अफेयर के लिए बुक्स बता दी, मैंने बुक बता दी कि कौन सी पढ़ लीजिए, कैसे आपका हो जाएगा, ठीक है। फिर भी मैं इतना सोचता रहता हूँ किसी भी तरीके से, कुछ भी आप लोग समझ लीजिए, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग भी प्रे करें कि वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए, और मैं तो कर ही रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, और पहले वो दो क्वेश्चन देख लेते हैं जिन पे डाउट था। तो यहाँ पे देखिए ये वाला एक क्वेश्चन था, इक्कीसवां क्वेश्चन था, संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए और दिए गए कूट की सहायता से बताइए कि इनमें से कौन सही है। अब देखिए मैंने इसमें लिखा कूट की सहायता से, जबकि मैंने कूट नीचे दिए ही नहीं है, ठीक है। ये इसीलिए हो गया क्योंकि माइंड थोड़ा सा डिस्टर्ब था, ठीक है। मुझे आप लोगों के एक एक क्वेश्चन की वैल्यू पता है कि एक भी क्वेश्चन आपका गलत होगा तो आपके भी मतलब क्वेश्चन की वैल्यू है, इसीलिए मैं उसको एक्सेप्ट कर लेता हूँ। लेकिन फिर भी अगर लोग ऐसे कहते हैं तो बुरा लगता है, ठीक है। आप पेपर दे के आइएगा, फिर उन लोगों से अपनी तुलना करिएगा जिन लोगों ने दस दस हज़ार और आठ आठ और पाँच पाँच हज़ार के जो कोर्स खरीदे हैं, उनसे आप अपनी तुलना करिएगा और फिर मतलब फिर जैसा भी आपको सही लगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, इसमें देखिए जो कूट देने थे, कूट मैंने नहीं दिए थे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन को अगर थोड़ा सा चेंज कर दें तो कूट यहाँ पे हटा दीजिए और सही नहीं है लिख दीजिए कि कौन सा सही नहीं है, ठीक। तो सही नहीं कौन सा होगा, देखिए बाकी तीन सही है, सिर्फ ये सही नहीं है, इसका संशोधन नहीं किया जा सकता, जबकि संशोधन हो चुका है, ठीक है। संशोधन उद्देश्य का मतलब कि प्रस्तावना का हो चुका है, बाकी तीनों चीजें सही हैं। पंडित नेहरू द्वारा प्रस्तुत ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव ही बाद में अंततोगत्वा क्या उद्देशिका बनाया गया था, जो ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव था वही बनाया गया था उद्देशिका, मतलब मतलब प्रस्तावना। और इसकी जो प्रकृति है उद्देशिका की वो जस्टिएबल नहीं है, ये श्योर है, ठीक है। कोई ये ना कहे कि न्याय योग्य नहीं कैसे हो सकता है, ठीक है। इसकी प्रकृति जो है वो न्याय योग्य नहीं है, ये मान के चलिए, ठीक है। और संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यार रद्द नहीं कर सकता, ठीक है। ये तीनों चीजें सही हैं, और जो नहीं सही है वो है इसका संशोधन नहीं किया जा सकता, क्योंकि संशोधन इसका हो चुका है। एक क्वेश्चन था, सिक्किम भारत का एक राज्य बनाया गया था, तीसवें संशोधन, बत्तीसवें संशोधन, पैंतीसवें और बयालीसवें संशोधन। इसमें देखिए कहीं पर इसमें सिर्फ ये लिखा सिक्किम भारत का एक राज्य बनाया गया, ना तो इसमें लिखा गया एसोसिएट राज्य, ना तो इसमें पूर्ण राज्य लिखा है, ठीक है। और ऑप्शन में सिर्फ यहाँ पे पैंतीस है, छत्तीस संशोधन नहीं है ना, तो आंसर होगा आपका पैंतीसवां संशोधन। इस पे भी कुछ लोगों को डाउट था, ठीक है। जिन लोगों ने अच्छे से पूछा उन लोगों का मैं बहुत धन्यवाद देता हूं कि बाई चांस कोई गलती हो जाती है तो आप कह देते हो, मैं कभी भी ये नहीं कहता हूं कि नहीं ऐसा नहीं है, या मैं उसका रिप्लाई ना करूं या फिर उसको एक्सेप्ट ना करूं, ठीक है। तो पैंतीसवें संशोधन से क्या हुआ था, एसोसिएट राज्य बनाए गए थे, मतलब सिक्किम जो है वो एक संबद्ध राज्य, ठीक है, संबद्ध राज्य के रूप में लिया गया था, संबद्ध राज्य बना दिया गया था। तो सिक्किम भारत का एक राज्य, संबद्ध राज्य भी तो राज्य ही बना था, तो 35वें संविधान संशोधन से। और पूर्ण पूर्ण अगर कह दिया जाए, अगर यहाँ पे लिखा होता पूर्ण राज्य बनाया गया, तो पूर्ण बनाया गया था 36वें संशोधन द्वारा। ठीक है, तो उम्मीद है ये क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया होगा। अब चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी, कहाँ है? पंजाब में, पूर्वी उत्तर प्रदेश में, सौराष्ट्र में या राजस्थान में? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, सौराष्ट्र में। ठीक है, रंगपुर कहाँ है? सौराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाथी दांत का पैमाना हड़प्पी संदर्भ में मिला है, कालीबंगा में, लोथल में, धौलावीरा में, बनावली में। ठीक है, कुछ लोग ये कहते हैं कि सर यूपी पीसीएस के लेवल के आप क्वेश्चन रख रहे हो। ठीक है, नेक्स्ट जो वीडियो आएगी उसमें उम्मीद यही है कि आपको एसएससी सीएचएसएल के लेवल के क्वेश्चंस बिल्कुल मैं रख रहा हूं उसको, और फिर देखता हूं कि आप लोगों को कितने क्वेश्चन सही होते हैं। ठीक है, पहले इनको देख लीजिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा आपका ऑप्शन बी, लोथल में। हाथी दांत का पैमाना हड़प्पी संदर्भ में मिला है, कहाँ से? लोथल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस नदी को ऋग्वेद में मा, मातेतमा, देवीतमा एवं नदीतमा संबोधित किया गया? सिंधु, सरस्वती, वितस्ता या यमुना? ठीक है, एक चीज आप लोग समझ लीजिए कि ऋग्वेद में जो सबसे ज्यादा पवित्र नदी मानी गई है वो है सरस्वती, सबसे पवित्र। ठीक है, पहले ये समझ लीजिए फिर इसका आंसर दे रहा हूं। ठीक है, और फिर सबसे ज्यादा जो जिसका वर्णन हुआ है वो है सिंधु। ठीक, वर्णन किसका सबसे ज्यादा हुआ है? सिंधु का। और जो पवित्र है वो है सरस्वती नदी, और इसीलिए जो पवित्र है उसी को माते और देवी ये सब कहा गया होगा, तो आंसर होगा इसका Saraswati. Next question, question number four, वैदिक कर्मकांड में होता का संबंध होता, ठीक है, ऋग्वेद से, यजुर्वेद से, सामवेद से या अथर्ववेद से? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, ऋग्वेद। ठीक है, ऋग्वेद में जो सबसे पवित्र और प्राचीनतम पुरोहित होता था उसको क्या कहते थे? होता। नेक्स्ट क्वेश्चन, आलार कलाम कालाम कौन थे? बुद्ध के एक शिष्य, एक प्रतिष्ठित बौद्ध भिक्षु, बुद्धकालीन एक शासक, बुद्ध के एक गुरु। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, बुद्ध के एक गुरु हैं, उनका नाम था आलार कालाम। नेक्स्ट है, निम्न में से किस बौद्ध साहित्य में महात्मा बुद्ध के नैतिक एवं नैतिक एवं सिद्धांत संबंधित प्रवचन संकलित हैं? विनय पिटक, जातक कथाएं, अभिधम्म पिटक, सुत्त पिटक। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option D, Sutta Pitaka. Next question, Mahayana बौद्ध धर्म में बोधिसत्व अवलोकितेश्वर को और किस अन्य नाम से जानते हैं? वज्रपाणि, मंजुश्री, पद्मपाणि या मैत्रेय? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, पद्मपाणि। नेक्स्ट, जैन दर्शन के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण किससे हुआ है? देखिए, सार्वभौमिक विधान से हुआ है, सार्वभौमिक सत्य से हुआ है, सार्वभौमिक आस्था से हुआ है, सार्वभौमिक आत्मा से हुआ है।
आठवें का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, सार्वभौमिक विधान से हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, आंध्र प्रदेश एक भाषाई राज्य के रूप में गठित किया गया 1950 में, उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ इकसठ में। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश है जो राज्य है वो एक भाषाई राज्य के रूप में गठित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागरिकता संशोधन अधिनियम 2015 के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन भारतीय कार्ड धारक प्रवासी नागरिक के रूप में पंजीकृत होने के लिए अर्ह नहीं है, मतलब एलिजिबल नहीं है? एक वयस्क बच्चा जिसे अभि, जिसके अभिभावक भारत, भारतीय नागरिक हैं, भारतीय नागरिक की विदेशी मूल की पत्नी, वे भारतीय जो विभाजन के उपरांत पाकिस्तान प्रवासी हो गए, या एक व्यक्ति का परपोता परपोती जो दूसरे देश का नागरिक है किंतु जिनके पितामह पितामही मातामह या मातामही संविधान लागू होने के समय भारतीय नागरिक थे। ठीक है, ठीक, पितामह का मतलब है, ठीक है, बाबा और दादी और नाना और नानी, ठीक है, इस तरीके से इसको समझ लीजिएगा। ठीक है, तो एक चीज समझिए, जो प्रवासी नागरिक के रूप में पंजीकृत कौन नहीं हो सकता है, ठीक है, जो देखिए ये तो होगा ही, एक अवयस्क बच्चा जिसके अभिभावक भारतीय नागरिक है, भारतीय नागरिक है वो तो हो ही जाएगा, ठीक, भारतीय नागरिक की विदेश मूल की पत्नी वो भी हो जाएगी अपने आप, ठीक है, और जिसके परपोता परपोती होगी वो भी हो जाएगा। तो बच्चा क्या, वे भारतीय जो विभाजन के उपरांत उपरांत पाकिस्तान प्रवासी हो गए थे उनको प्रवासी नागरिक के रूप में पंजीकृत होने के लिए अर्ह नहीं माना जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक सही है? भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट 1928 ने समर्थन किया था। भारत सरकार अधिनियम 1935 ने मूल अधिकारों को प्रश्रय दिया था। अगस्त प्रस्ताव 1940 ने मूल अधिकार शामिल किए थे। क्रिप्स मिशन 1942 ने मूल अधिकारों को प्रश्रय दिया था। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट 1928 ने समर्थन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में जैसा निहित है निम्न में से कौन सा समानता के मौलिक अधिकार में सम्मिलित नहीं है? कानून के समक्ष समानता, सामाजिक समानता, अवसर की समानता या आर्थिक समानता। ये तो बहुत ईजी है, इसमें आर्थिक समानता। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यायालय उपधारित कर सकता है कि अपराध घटित करने वाला कोई कृत्य अस्पृश्यता के आधार पर किया गया था, यदि ऐसा अपराध के संबंध में किया, किसके संबंध में? अनुसूचित जाति के सदस्य, अनुसूचित जनजाति के सदस्य, किसी भी समुदाय के सदस्य या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, अनुसूचित जाति के सदस्य अगर होगा तभी ऐसा माना जाएगा। नेक्स्ट है, उच्चतम न्यायालय के किस मामले में के निर्णय के कारण संविधान के अनुच्छेद 21 के कार्यक्षेत्र का विस्तार कर शिक्षा के अधिकार को उसमें शामिल किया गया था? उन्नी कृष्णन बनाम आंध्र प्रदेश, गोविंद बनाम मध्य प्रदेश राज्य, परमानंद कटारा बनाम भारत संघ, चमेली सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य। ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि ये शिक्षा से संबंधित है। ठीक है, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, उन्नी कृष्णन बनाम आंध्र प्रदेश राज्य, इससे संबंधित है शिक्षा का अधिकार। नेक्स्ट है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान की मूल संरचना सिद्धांत मतलब बुनियादी बुनियादी ढांचा सिद्धांत का प्रतिपादन निम्नलिखित में से किस मुकदमे में किया? गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य, संजन सज्जन सिंह बनाम राजस्थान राज्य, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, शंकरी प्रसाद बनाम भारत संघ। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त निम्न में से कौन सा अधिकार गैर नागरिकों को भी उपलब्ध है? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, देश के किसी भाग में घूमने एवं बसने का अधिकार, संपत्ति अर्जित करने का अधिकार, संवैधानिक निराकरण का अधिकार। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, संवैधानिक निराकरण का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हुए इयोजोइक महाकल्प में, पैलियोजोइक महाकल्प में, मेसोजोइक महाकल्प में या सेनोजोइक महाकल्प में? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, पैलियोजोइक महाकल्प, मतलब पुराजीवी महाकल्प, पुराजीवी भी कह सकते हैं, पुराजीवी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दस डिग्री चैनल पृथक करता है अंडमान को निकोबार द्वीप से, अंडमान को म्यांमार से, भारत को श्रीलंका से, लक्षद्वीप को मालदीव से। ये भी आंसर उम्मीद है आप लोगों को, ज़्यादातर लोगों को पता ही होगा, थोड़ा सा इजी क्वेश्चन है। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, अंडमान को निकोबार द्वीप से। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? असम, शिलोंग, मेघालय, कोहिमा, मिजोरम, आइजोल, नागालैंड, गुवाहाटी। ये तो फिफ्थ क्लास का क्वेश्चन है, ठीक है, फोर्थ फिफ्थ का, बहुत इजी है, ठीक है। तो जो सुमेलित है, ठीक है, सुमेलित कौन सा है इसमें? उन्नीस का सी, मिजोरम, आइजोल। मिजोरम की राजधानी क्या है? आइजोल, या फिर मिजोरम जिले तक में है, ठीक है। अब नागालैंड की राजधानी है कोहिमा, और वो मेघालय के साथ लिखी है। असम की है दिसपुर, नागालैंड की कोहिमा है, ठीक है। मेघालय, मेघालय की शिलोंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है, गद्दी लोग निवासी है, गद्दी जो जाति है वो कहाँ की निवासी है? मध्य प्रदेश के, हिमाचल प्रदेश के, अरुणाचल प्रदेश के या मेघालय के? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, हिमाचल प्रदेश के। नेक्स्ट, ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? ये भी थोड़ा सा उम्मीद है पता ही होगा। पद्मा, चकमुडुग, हिमजुग या सांगपो। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? तो ये जानी जाती है सांगपो नदी के नाम से। और जो पद्मा है ये भारत, जो गंगा नदी है इसको बांग्लादेश में पद्मा कहा जाता है, ठीक है। आप अगर भारत का मैप देखेंगे, मैप में भी आप देखेंगे तो गंगा नदी होगी और आगे जाके जैसे ही बांग्लादेश में प्रवेश करेगी उसमें आपको मैप में भी लिखा मिल जाएगा पद्मा। नेक्स्ट है, संकोश नदी किसकी सीमा बनाती है? बिहार एवं पश्चिम बंगाल के बीच, असम एवं अरुणाचल प्रदेश के बीच, असम एवं पश्चिम बंगाल के बीच या बिहार एवं झारखंड के बीच।
इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, असम एवं पश्चिम बंगाल के बीच में संकोश नदी है जो असम और पश्चिम बंगाल के बीच में सीमा बनाती है। और इसका उद्गम कहाँ है? भूटान, उत्तरी भूटान से, भूटान से है और ये असम में आके ब्रह्मपुत्र से मिल जाती है, ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है। और इसे क्या स्वर्णकोशा नदी भी कहते हैं, ठीक है, स्वर्णकोशा नदी, दोनों नाम पता होने चाहिए, स्वर्णकोशा, स्वर्णकोशा नदी। नेक्स्ट है, जब पुष्कर की पहाड़ियों में भारी वर्षा होती है तो बाढ़ कहाँ आती है? अजमेर, सवाई माधोपुर, बालोतरा या सोजत? तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C, Balotra. Next question, Hudhud चक्रवात से भारत का निम्नलिखित में से कौन सा तटीय क्षेत्र प्रभावित हुआ था? आंध्र प्रदेश तट, केरल तट, चेन्नई तट या बंगाल तट? ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन आपका ए, आंध्र प्रदेश का विशाखापट्टनम, मतलब इसे आंध्र प्रदेश तट होगा क्योंकि विशाखापट्टनम बहुत ज्यादा प्रभावित हुआ था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? इलाहाबाद की संधि उन्नीस सौ बयासी, मंगलौर की संधि उन्नीस सौ चौरासी, साल सालबाई की संधि सत्रह सौ उनहत्तर, मद्रास की संधि उन्नीस सत्रह सौ पैंसठ। तो इसमें कौन सा सुमेलित है? तो सुमेलित जो है वो है ऑप्शन बी, सत्रह सौ चौरासी मंगलौर की संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित भारतीय शासकों में कौन था जिसने विदेशों में आधुनिक पद्धति से दूतावास स्थापित किए थे? हैदर अली, मीर कासिम, शाह आलम द्वितीय, टीपू सुल्तान। इसका जो राइट आंसर है वो है option D, Tipu Sultan. Next question, ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? Lord Clive, captain Sleeman, Lord Minto, Alexander Burnes या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, कैप्टन स्लीमैन ने ठगों का उन्मूलन किया था। लगभग 1820 तक जितने भी ठग थे उनका लगभग नामो निशान उन्होंने मिटा दिया था कैप्टन स्लीमैन ने। इसीलिए ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में होता है? कैप्टन स्लीमैन। अपने पुत्र के स्थान पर दूसरे उत्तराधिकारी को गोद लेने के अधिकार को पुनः स्थापित किया था अठारह सौ अट्ठावन के भारत सरकार के अधिनियम ने, लॉर्ड कैनिंग ने, 1860 में सनद के जारी किए जाने से या अठारह सौ अट्ठावन की सामग्री की साम्राज्ञी की घोषणा ने। सामग्री मतलब महारानी विक्टोरिया को की जब घोषणा की थी बनाया गया था, सामग्री बनाया गया था सामा, तो ये था ऑप्शन डी, अठारह सौ अट्ठावन की साम्राज्ञी की घोषणा ने, यही इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, निम्न में से कौन चतुराई पूर्ण निष्क्रियता की नीति के साथ जुड़ा है? William Bentinck, Lord Canning, Lord Mayo, John Lawrence. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, जॉन लॉरेंस, चतुराईपूर्ण निष्क्रियता की नीति के साथ जुड़े हैं। नेक्स्ट है, प्राचीन स्मारक संरक्षण एक्ट किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में पारित हुआ था? Lord Minto, Lord Linlithgow, Lord Curzon, Lord Canning.
तीस का जो राइट आंसर है वो है option C Lord Curzon. Next question, question number thirty one, Dachigam राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? कस्तूरी मृग, golden oriole, yellow throated marten, hangul या कश्मीरी स्टैग। इकतीस का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, हंगुल या कश्मीरी स्टैग से संबंधित है दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? राष्ट्रीय उद्यान है, दूसरी तरफ राज्य, बांदीपुर कर्नाटक, राजाजी उत्तराखंड, सिमलीपाल ओडिशा या पिन वैली जम्मू एंड कश्मीर। कौन सा सुमेलित नहीं है? तो जो सुमेलित नहीं है वो है ऑप्शन डी पिन वैली। ठीक है, पिन वैली कहाँ है? ये हिमाचल प्रदेश में, एच पी लिखे दे रहे हैं। ठीक है, हिमाचल का जो लाहौल एवं स्पीति जिला है उसमें। ठीक है, बाकी तीनों सही है। नंदा देवी जीव मंडल किस राज्य में स्थित है? छत्तीसगढ़, असम, हिमा-, हिमाचल या उत्तराखंड। ये भी थोड़ा सा इजी है। आज उम्मीद है आप लोगों के अच्छे नंबर बनने चाहिए। अभी तक नॉर्मल उनतीस करीब एवरेज बन रहा है। ठीक है, उम्मीद है इस बार इससे ज़्यादा आने चाहिए आज। इसका जो राइट आंसर है वो है option D Uttarakhand. Next question, कृत्रिम उपग्रह पृथ्वी से सुस्पष्टता से ट्रैक किया जा सकता है डॉपलर प्रभाव द्वारा, रडार द्वारा, सोनार द्वारा, पल्सर द्वारा। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए डॉपलर प्रभाव द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण है उनका कम ताप, वेग, दाब या घनत्व। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी घनत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन, अति मुलायम खनिज टॉक टॉल्क सोप स्टोन, मतलब सोप स्टोन मुख्यतः क्या है? Magnesium, manganese silicate, sodium silicate, sodium phosphate, magnesium silicate. इसका जो राइट आंसर है वो है option D magnesium silicate. Next question, सांप के जहरीले विषदंत होते हैं जो रूपांतरित रूप हैं किसका? चिबुकास्थि दंत के, तालुदंत के, स्वा, स्वानीय दंत के या जंबिका दंत के। सैंतीस का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी जंबिका दंत के। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीतपिंड कहाँ पाई जाने वाली कोशिकाओं की संहति है? मस्तिष्क, अंडाशय, अग्न्याशय या प्लीहा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी अंडाशय। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषि श्रमिक सामाजिक सुरक्षा योजना उपलब्ध कराती है ग्राम स्तर पर अधिक गुणवत्ता युक्त जीवन, अतिरिक्त मजदूरी रोजगार, पेंशन तथा बीमा लाभ, अनुमानित आवासीय सुविधाएं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी पेंशन तथा बीमा लाभ। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, आश्रय बीमा योजना का उद्देश्य है गृह आवंटन करना, गृह ऋण उपलब्ध कराना, बेरोजगार को रोजगार उपलब्ध कराना या ऐसे कामगारों को जो बेरोजगार हो गए उनकी सामाजिक सुरक्षा उपलब्ध कराना।
तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, ऐसे कामगारों को जो बेरोजगार हो गए हैं सामाजिक सुरक्षा उपलब्ध कराना। ठीक है, तो इस तरीके से 40 क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो गए हैं और जितना भी आपका स्कोर हो वो आप लोग बताइएगा, और अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो या किसी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।